नमस्कार, आप देख रहे हैं skynet TV India. पेश है आज के मुख्य समाचार। इंदौर ने नंबर का सिलसिला जारी रखते हुए सोमवार को एक और ताज अपने नाम किया। शहर में एक ही दिन में देश में सर्वाधिक दो लाख बाईस हजार आठ सौ तेरह लोगों को कोरोना से बचाव का टीका लगाया गया। दूसरे नंबर पर बेंगलुरु रहा, जहां एक दशमलव सात एक लाख लोगों को टीका लगा। इंदौर ने दो लाख का लक्ष्य तो ग्यारह घंटे में ही पूरा कर दिया। सुबह आठ से रात साढ़े दस बजे तक टीकाकरण हुआ। कोरोना महामारी के दौरान भी भारत में निवेश के प्रति विदेशी निवेशकों का उत्साह कम नहीं हुआ। संयुक्त राष्ट्र की वैश्विक निवेश रिपोर्ट 2021 के मुताबिक 2020 में भारत दुनिया में पांचवां सबसे अधिक विदेशी निवेश पाने वाला देश रहा है। UN conference on trade and development इस रिपोर्ट को तैयार करता है। रिपोर्ट के मुताबिक साल 2020 के दौरान भारत में 4.7 लाख करोड़ रुपए का प्रत्यक्ष विदेशी निवेश एफडीआई आया, जबकि पूरी दुनिया में इस दौरान निवेश में कमी देखी गई। सोमवार को उपभोक्ता मंत्रालय ने consumer protection e commerce rules 2020 में संशोधन का मसौदा जारी किया। इसमें ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म्स पर उपभोक्ताओं के हितों की सुरक्षा के लिए कई नए प्रावधान सुझाए गए हैं। इनमें इन पोर्टल पर फ्लैश सेल, भारी डिस्काउंट और क्रॉस सेलिंग के नए प्रावधान शामिल हैं। ई कॉमर्स रूल्स 2020 दो साल पहले 23 जुलाई 2020 से अमल में आए थे। सरकार को ई कॉमर्स और ऑनलाइन शॉपिंग में धोखाधड़ी और अनुचित व्यापार व्यवहार की कई शिकायतें मिली थी। इसके बाद सरकार ने ई कॉमर्स के लिए कंज्यूमर प्रोटेक्शन रूल्स में बदलाव की तैयारी है। स्टेट हाईवे के टोल टैक्स पर भी फास्टैग लगना शुरू हो रहे हैं। इंदौर उज्जैन फोरलेन पर बारोली टोल प्लाजा पर 25 जून से इसकी शुरुआत होगी। एक बार टेस्टिंग हो चुकी है, मंगलवार से यहां फास्टैग कार्ड भी बनने लगेंगे। टोल की एक लेन को शुरुआत में केस के लिए रखने पर विचार चल रहा है ताकि बिना फास्टैग वाले वाहन गुजर सकेंगे। मंथली पास वालों का कार्ड फास्टैग में समाहित हो जाएगा। उज्जैन में त्रिवेणी टोल पर फास्टैग लगेगा। इंदौर उज्जैन फोर लेन से रोज करीब चौदह हजार वाहनों की आवाजाही होती है। आने जाने दोनों तरफ से टैक्स बराबर लगेगा। नेशनल हाईवे के फास्टैग की तरह 24 घंटे के अंदर वापसी पर जो छूट मिलती है वही स्टेट हाईवे के टोल पर नहीं मिलेगी। सीबीएसई ने बारहवीं के परिणामों को लेकर सुप्रीम कोर्ट में एक नया हलफनामा दायर कर बताया है कि अगर कोई विद्यार्थी अपने परिणाम से संतुष्ट नहीं है तो वह वैकल्पिक लिखित परीक्षा के लिए पंजीकरण करा सकता है। ऐसे विद्यार्थियों के लिए 15 अगस्त से 15 सितंबर के बीच वैकल्पिक परीक्षाएं आयोजित की जाएंगी। इस परीक्षा में विद्यार्थियों द्वारा प्राप्त अंकों को उनका अंतिम अंक माना जाएगा। सोमवार देर रात आए कोरोना बुलेटिन के अनुसार 8,460 सैंपल की जांच की गई, जिसमें 15 पॉजिटिव आए। वहीं स्वस्थ होकर डिस्चार्ज होने वाले मरीजों की संख्या तिरपन रही। आज की खबरों में बस इतना ही। धन्यवाद।